नमस्कार दोस्तों, आज आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि digipay के अंदर अभी एक मैसेज आ रहा है not allowed on digipay। ये क्यों आ रहा है, किस प्रकार से आ रहा है, उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। सबसे पहले तो हम इसको हटाने की कोशिश करेंगे और फिर कोई नई बात सामने आती है तो उसको देखेंगे। तो अभी हम फ़िलहाल सबसे पहले तो क्या करेंगे कि digipay को अनइंस्टॉल करेंगे। तो मैं पहले तो अपनी एक आईडी लगाई थी, अब मैं दूसरी आईडी लगा के देख रहा हूँ। तो दोनों आईडी के अंदर क्या इश्यू आ रहा है, सेम इश्यू है या अलग-अलग है, वो भी देखेंगे हम। अब यहाँ पे मैं दूसरी आईडी लगा रहा हूँ और सॉफ्टवेयर संबंधित क्या इश्यू होता है वो भी मैं आपको बताऊँगा। प्रोसेस चल रही है। अभी हम नेक्स्ट करते हैं। देखिए सेम आ रहा है, not allowed on digipay। तो ये एक समस्या अभी बनी हुई है, दो चार दिन हो गया समस्या बनी हुई है। अभी हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो कंट्रोल पैनल में अनइंस्टॉल प्रोग्राम में जाएंगे और यहाँ पर net fremwork का है, इसको टिक मार्क करना है, क्योंकि ये इश्यू जो होता है digipay को स्टॉप करता है, या ये मान के चलो ये जो इश्यू आ जाए तो जैसे मंत्रा डिवाइस है तो वो नहीं चलती है, या जैसे बैंक ऑफ बड़ौदा है उसमें पेरी सर्विस है वो नहीं चलती है। तो net fremwork को install करना बहुत ही ज़रूरी है। वैसे net fremwork install होता है, लेकिन अलग अलग सर्विस के अनुसार उसकी रिक्वायरमेंट होती है, तो उसके अनुसार ही वो होता है। जैसे पीएनबी है, पीएनबी में net fremwork चाहिए, 4.8 चाहिए, तो वो सारी चीज़ जो है वो क्लियर करनी पड़ती है, तभी जा कर के हमारा जो सॉफ्टवेयर है वो रन करता है, अन्यथा वो रन नहीं करेगा। तो अभी हम इसको install कर रहे हैं। चलिए अभी ये install हो रहा है, तब तक थोड़ा बहुत दूसरा काम शुरू कर दिया साथ में कैलकुलेटर का, कोई दिक्कत नहीं है, साथ में चलता रहेगा, अपडेट हो रहा है। तो क्या-क्या करें, किस प्रकार से करें, उसकी जानकारी आपको दी जाएगी। तो ये net fremwork install होना बहुत ही ज़रूरी है। इसमें नेट की स्पीड अच्छी होगी तो ही ये install होगा। पहली बात तो नेट की स्पीड अच्छी होनी चाहिए। उसके बाद दूसरी बात ये है कि आपका जो विंडो अपडेट है वो ऑन होना ज़रूरी है।
तो नेट विंडो अपडेट होना बहुत ही ज़रूरी है, नेट स्पीड अच्छी होनी ज़रूरी है, तभी जा कर के ये सही प्रकार से इंस्टॉल होता है, <clears throat> अन्यथा इंस्टॉल नहीं होगा। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। और आपके सिस्टम में जितने भी कुकीज़, हिस्ट्री, टेम्परेरी जितनी भी फाइलें हैं उन सबको आप अनइंस्टॉल कर देना या डिलीट करना है। कहने का अर्थ अनइंस्टॉल तो कोई प्रोग्राम नहीं होता, वो तो प्रोग्राम होता है वही अनइंस्टॉल होता है, बाकी डिलीट करना होता है। <clears throat> तो जहाँ जहाँ पे कुकीज़ हैं, हिस्ट्री हैं, वो सारी फाइलें डिलीट कर लेनी है। अब हमें क्या करना है कि जैसे हमारे पास मंत्रा है तो हमें मंत्रा के ड्राइवर जो हैं वो सारे के सारे अनइंस्टॉल करने हैं। यदि आप मंत्रा के ड्राइवर अनइंस्टॉल नहीं करोगे तो दिक्कत आएगी। <clears throat> ठीक है, तो सबसे पहले आपको मंत्रा के ड्राइवर अनइंस्टॉल करने हैं। उसके बाद फ्रेश digipay डाउनलोड करना है। आपके सिस्टम में जो भी है वो एक तो मंत्रा के ड्राइवर यानी जो भी Biometric है उसके ड्राइवर अनइंस्टॉल करने हैं और आपका जो digipay इंस्टॉलेशन है उसको अनइंस्टॉल करना है। अनइंस्टॉल कर लिया है और ये प्रोसेस चलती रहेगी, कोई दिक्कत नहीं, चलने देना, आप अनइंस्टॉल कर देना साथ साथ में। अनइंस्टॉल करने के बाद में क्या है कि उसमें अपना जो सी ड्राइव होता है उसके अंदर भी उसका एक फोल्डर होता है। ये कई बार क्या है कि net fremwork जो है आपको ऐसे लग रहा है कि ये रुक गया, रुका नहीं है, प्रोसेस चल रही है, अपने आप ये कंप्लीट हो जाएगा, इसको चलने देना है। तो मैं बात कर रहा था कि जैसे ये देखिए आपका प्रोसेस हो गया ना, तो ये net fremwork अभी इंस्टॉलेशन ले रहा है, इसको कंप्लीट इंस्टॉलेशन करना ज़रूरी है, अन्यथा दिक्कत होती है काम करने में, हमारे समस्या का सामना करना पड़ता है हमें। तो अब हमने क्या किया, इसको अपडेट करना शुरू कर दिया है। अपडेट हो रहा है लेकिन हमें वो दिखाई नहीं दे रहा है। इसके लिए आपको वेट करना है और कुछ नहीं करना, कोई भी छेड़खानी नहीं करना, सिस्टम जैसे चलता है उसको चलने देना है और ये प्रोसेस होती रहेगी। धैर्य रखना है, धैर्य नहीं रखोगे तो काम नहीं होगा, क्योंकि बहुत सारे लोग क्या करते हैं, जल्दबाजी करते हैं। काम शांति से होता है। नेट अच्छा होना चाहिए। यदि नेटवर्क डाउन है तो समस्याओं का सामना करना पड़ता है। और डाउन नेट मेरे मैं हर एक प्रकार की टेक्निकल सपोर्ट करता हूँ, सिर्फ चार शर्तों को छोड़ के, जैसे विंडो, आईडी, हार्डवेयर और आपका मैपिंग वाला इश्यू हो गया, आईडी का हो गया, यानी विंडो की गारंटी, आईडी की गारंटी और हार्डवेयर की गारंटी, और चौथी है नेटवर्क की गारंटी। ये चार गारंटी हम नहीं लेते, बाकी सारा काम गारंटी से करते हैं। और कंडीशन अगले को स्वीकार होती है तो ही काम करते हैं। जैसे मैंने ये चार गारंटी कस्टमर पे छोड़ रखी हैं, इन चार बातों को अगला कस्टमर हाँ करता है तो अगले काम काम गारंटी से कर देते हैं। जैसे मान लो किसी की विंडो ख़राब है तो अगले को फॉर्मेट करवाना पड़ेगा। कॉल करने से पहले ये चीज़ अच्छी प्रकार से सोच लें, यदि मेरी विंडो ख़राब होती है तो मुझे फॉर्मेट करवाना पड़ेगा। अगला यदि ये बोलता है कि फॉर्मेट करवाना है तो करवाना पड़ेगा। उसके बाद आईडी में कोई समस्या है किसी प्रकार की <clears throat> तो आईडी की समस्या आपकी कंपनी जो है वो ही ठीक कर सकती है, उसके अलावा दुनिया में कोई भी नहीं कर सकता। तो ये काम आपको अपने लेवल पर करना पड़ेगा। तीसरा, यदि आपका हार्डवेयर ख़राब है, जैसे Biometric ख़राब है, तो ये काम आपको अपने लेवल पे करना पड़ेगा। बता देंगे हम कि हाँ आपकी ये दिक्कत है तो ये चीज़ आप मार्केट से ठीक करवा के लाओ, उसके बाद हम चला के दिखा देंगे। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि आ, कुछ एक लोग बोलते हैं, बहुत सारे तो क्या बोलते हैं, कुछ एक लोग बोलते हैं, सौ में से दो चार ऐसे बोल देते हैं कि आपने किया क्या है। देखिए, डॉक्टर के पास जाते हैं हम तो वो ट्रीटमेंट करने से पहले हमें कुछ जांच लिख के देता है, टेस्ट लिख के देता है। वो टेस्ट करवाने के लिए हम जाते हैं लैब में। उन टेस्टों का कम से कम पाँच हज़ार, दस हज़ार, बीस हज़ार, पचास हज़ार, लाखों रुपए के टेस्ट होते हैं। और उस लाखों रुपए लगाने के बाद में हमें मालूम क्या पड़ता है, सिर्फ बीमारी का नाम, हाँ कि आपकी ये बीमारी है, इसी का बस एक नाम मालूम पड़ता है। ये नाम मालूम पड़ने के लिए, यानी नाम, नाम को जानने के लिए, नाम को पहचानने के लिए, बीमारी का नाम को पहचानने के लिए हमने क्या कर दिया, लाखों रुपए खर्च कर दिया। और डॉक्टर उसकी दवाई लिख के देगा दो सौ रुपये की, चार सौ रुपये की। अब मरीज ये बोलेगा ये तो पहले ही लिख के दे सकते थे। अरे भाई, जब तक बीमारी का नाम मालूम नहीं पड़ेगा जब तक कैसे, तब तक आप कैसे उसको दवाई देगा डॉक्टर। तो उसी प्रकार से हम फीस लेते हैं कुछ, तो हर प्रकार का टेस्ट करते हैं। उसके बाद यदि किसी की विंडो इश्यू निकला, आईडी इश्यू निकला, हार्डवेयर इश्यू निकला, तो अगले को हम बता देंगे भी ये चीज़ आपको ठीक करवानी पड़ेगी, उसके बाद आपका काम होगा। तो उस टेस्ट करने का ही फीस मान के चलो, और कोई अलग फीस नहीं होती है, ठीक है। <clears throat> अब आपको बता दिया कि आपकी केबल ख़राब है, तो बहुत सारे लोग बोलते हैं हाँ अब तो मार्केट से काम करवाना था, आपने किया क्या है। अरे भी आपको बताया ये चीज़, और ये चीज़ आपको पहले से मालूम होती तो आप पहले ही कर लेते इसको, है ना। कि पहले से यदि आपको मालूम होती तो आप उसको पहले ही कर सकते थे।
लेकिन उस चीज़ को मालूम करने के लिए ही हमने टेस्ट किए। कम से कम अच्छा कंप्यूटर होता है जिसकी विंडो सही होती है, आईडी सही होती है, हार्डवेयर सही होता है, तो 10 मिनट के अंदर काम हो जाता है <clears throat> और वही फीस लेना होता है। 10 मिनट में काम हो गया, वही फीस लेना। और जिसका विंडो इश्यू है, आईडी इश्यू है, हार्डवेयर इश्यू है तो या नेटवर्क डाउन है, इस प्रकार की कंडीशन जहाँ पे रहती है उसमें हमारा टाइम लगता है दो दो तीन तीन चार चार घंटे और फीस वही देते हैं सेम। तो टाइम वेस्ट किस में ज़्यादा हुआ, माथापच्ची किस में ज़्यादा हुई, जांच करके देने वाले सिस्टम में ज़्यादा हुई माथापच्ची या सही सिस्टम था उसमें काम करने में ज़्यादा माथापच्ची हुई? तो वही चीज़ है, ठीक है। तो ये digipay का अभी जो सॉफ्टवेयर है वो हमने install कर लिया है और उसके बाद में हमने मंत्रा के ड्राइवर भी install कर लिए हैं। अभी हम क्या करेंगे, इसको चला के देखेंगे क्या समस्या आ रही है। पहले देखिए इसमें सॉफ्टवेयर की समस्या थी, अब देखती क्या मैसेज आता है। ये देखिए सर्वर का इश्यू है। तो ये जो समस्या आ रही थी वो सर्वर के कारण आ रही थी और अब सही मैसेज आया है कि सर्वर जो है इसको सपोर्ट नहीं दे रहा है, इस कारण से ओटीपी नहीं आ रही है। तो और कुछ नहीं करना आपको, आपका सॉफ्टवेयर सही हो गया है। अभी आपको वेट करना है, जब सर्वर सही हो जाएगा तब आपको काम करना है। <clears throat> ये सर्वर का इश्यू था और पहले सॉफ्टवेयर का इश्यू था। सॉफ्टवेयर हमने सही प्रकार से अनइंस्टॉल करके हर चीज़ को वापस से install कर दिया है। अब सॉफ्टवेयर का इश्यू नहीं है बिल्कुल भी। अब सिर्फ बचा है तो किसका इश्यू बचा है, अब सिर्फ सर्वर का इश्यू बचा है। अब ये कंडीशन भी वही हो गई, सर्वर का इश्यू है तो सर्वर अपने हाथ में नहीं है, टेक्निकल के हाथ में नहीं होता। वो जब आगे वाले कंपनी वाले जब करेंगे सही ना उसको, तभी वो सही होगा। तो इसमें जो है इस कंडीशन में ये भी एक टेस्ट करने का ही सिस्टम होता है। अब इतना सब कुछ काम करने के बाद हमें क्या मालूम पड़ा, सिर्फ ये मालूम।